नमस्कर दोस्तों सौगत यापका फार्मरोक्स के यूटूब एज्योगिस्टे चैनल में तो आज हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे जैसे कि पूरूसों के अंदर अपने प्राइवेट पार्ड पे उंसी हो गई है यहाँ पे जो हम पीक में देख रहे हैं इस तरह से यह जो स्ट्रक्चर है वहाँ पे डेवलफ होता है वहाँ पे इस तरह से दाने जैसा हो जाता है फिर सफेद रंग के ऐसे छोटे दाने जो है वहाँ पे देखने को मिलते हैं और चौता problem हम देखे तो ये बारेक बारेक फुनसिया वहाँ पे देखने को मिलती है तो ये जो सबी symptom से वो indicate करते है कि panel papil की समस्या हो सकती है तो सिखते हैं ये problem के बारे में detail में और जानते है कि किस तरह से उसका solution ला सकते हैं तो सबसे पहले हम उसका basic सिखेंगे और ये सभी chapter से उसको ये video lecture के अंदर cover करने वाले हैं तो सबसे पहले उसका basic introduction समझते हैं तो सभी पूरुसों में इस जगा पर अद्रस से दाने होते हैं लेकिन कुछ लोगों में ये दाने ज्यादा बड़े हो जाते हैं और इन बड़े दानों को ही pearly panel papils जो है वो कहा जाता है मलब कि invisible ऐसे जो दाने हैं वो सभी के अंदर होते हैं पर कुछ लोगों के अंदर ये दाने जो है वो दिरे-दिरे visible होने लगते हैं कि जिसको हम triple पे या फिर pearly panel papils जो है वो कहते हैं तो उसके कुछ medical terms हम देखे तो हिरसुटोइट papillomas भी उसको कहा जाता है पैनेल स्रिस्टन के दाने कहा जाता है हिरसुटोइट papilloma पर्ली पैनेल papils जो है उसके अलग-अलग नाम है तो जैसे अभी हमने समझा कि एक छोटे bumpy skin के color के ही दाने होते हैं और कई बार ये pink color जैसे या फिर white color जैसे जो है वो दिखते हैं कि जिनके size खासकर होती है एक से 4 mm जितनी उनके diameter के अंदर तो उसमें जरूरी ये है कि ये बनते क्यों है और किस तरह से बन सकते हैं ये problem इसमें नहीं कही जाती तो पर ध्यान ये रखना है कि वहाँ पे आपको साप सफ़ाय रखनी जरूरी है उसक सेत्र को साप रखने के लिए नहात समय डेटल पाने का उप्योग करें किसी भी OTC क्रीम जिस अंटी फंगल अंटी सेप्टिक और जीवान रोधी का उप्योग न करमले जो कुछ अंटी बेक्टेरिल होते हैं अंटी फंगल होते हैं वह आप वहाँ पर ना लगए विकोज यह कोई बीमारी ही नहीं है जस्ट एक अनाटोमिकल स्ट्रक्चर है तो जो PPP है वो पुरूस के प्रजनन स्वास्ता पर कोई प्रभाव नहीं डालता यह के प्रकार की सारेरिक सर्रचना है और पूरूस प्रजनन प्रणाली के सारेरिक कारिये पर कोई प्रभाव जो है वो नहीं डालता अगर कोई वहाँ पर साफ सफ नहीं रखता तो फिर आगे जाके infection हो सकता है तो समय के according to कई बार ये दाने बड़े भी होते फिर automatically वो अध्रस से भी हो जाते हैं कुछ लोगों में काफी छोटी से दिखते हैं कुछ लोगों में वो थोड़े बड़े हो जाते हैं तो कोजिस हम देखे तो कोई ऐसे reasons नहीं है because ये कोई ऐसे harmful नहीं है कोई बीमारी या फिर कोई problem create नहीं करते हैं just anatomical variant है तो it can not pass from person to person during any type of physical activity का अगर कोई physical activity होती है तो भी एक person से दूसरे person में या नहीं फिर कोई ऐसे बीमारी नहीं है तो इससे गब्रा नहीं की कोई भी जरूरत नहीं है पर कुछ ऐसे symptom है कि कुछ लोग उसके करन anxiety जैसा फिल करते हैं और अपने partner के सामने उनको सरम आती है साइ फिल करते है तो ये कुछ समस्या होती है उसके करन मतलब कि कई पर उनका confidence कम हो जाना self confidence की जो हम बात करते है चीनता होना गब रहाट रहेना डर सा लगना कि कुछ हैसा बड़ा problem होगा तो क्या होगा बड़ इससे डरने की बात नहीं है ये एक simple anatomical structure है कि जिससे कोई भी problem जो आपको नहीं होती है diagnosis के हम बात करें तो इसकी just check करने के लिए physical examination किया जाता है directly वहाँ पे check किया जाता है और treatment के जो कुछ options हम देखे triple BP के अंदर तो CO2 laser vaporization का एक option यहाँ पर बनता है कि यहाँ पर जो हम देख रहे है कि CO2 laser incision और यह जो technique है उसको use करकि यह जो दाने है वो dissolve कर दिये जाते है और जो skin है वो वापस normal सी देखने लगती है फिर radio surgery का यहाँ पर एक option बनता है यह problem को solve करने के लिए फिर cryo surgery का option बनता है electro surgery का option बनता है तो यह सब options उसके लिए बनते हैं तो इलाज कैसे हो सकता है मैंने कि कोई बीमारी नहीं है पर फिर भी कोई ऐसा anxiety फिल करता है उसको sigh फिल होता है तो उसको कैसे manage कर सकते है यह condition को तो keep personal hygiene वहाँ पर आपको अच्छे से साफ सफाई रखनी है फिर जिसे हमने आगे भी बात की वीडियो में तो simply जो जो datal water है वो use करना चाहिए नहाते वग कि जिससे वो area जो अच्छे से clean रहे आपको वहाँ पर साफ सफाई अच्छे से रखनी है फिर कोई भी OTC जो क्रेम आते हैं जैसे का antifungal है antiseptic antibacterial है वो लगाने की जरूरत नहीं है जो reproductive health है उसके ओपर कुछ भी असर नहीं होता त्रीपल पी के कारण पर यहाँ पे कुछ गरेलू उपाय है यह problem को solve करने के लिए मतलब की आपको ऐसा लगते है कि आपको उस तरह का anatomical structure नहीं चाहिए तो उसके लिए क्या कर सकते है तो coconut oil जो है वो वहाँ पर लगा सकते ह दिन में दू या तीन बार वहाँ पर जो फ्रेस coconut oil होता है वो खास लगाना चाहिए या फिर जो organic coconut oils का जाता है उस तरह से जो olive oil आता है वो भी similar तरीके से दू या तीन बार जो है वो लगा सकते हैं कि आपको वहाँ पर triple पी जैसा हुआ है फिर jojoba का oil आता है वो भी दिन म दू या तीन बार जो है वो affected area पर लगाया जा सकता है फिर यहाँ पर जो हम देख रहे हैं कि जो tea का oil आता है वो भी patient जो है वो लगा सकता है तो यह जो है simple एक anatomical structure है उससे गब्राने की या टैंसल लेने की बात नहीं है एक normal सा problem है कि जो easily कुछ time कुछ से भी disappear हो जाता है या फिर आपको वहाँ पर और जदा अच्छे से उसको करना है तो यह जो चार आमने अलग-अलग oils देखे वो oils जो है वहाँ पर apply किये जा सकते हैं तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पर click करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं so good luck and all the best कर दो ये वीडियो रज़ bon the कर दो ये वीडियो अपऱ आपको अगर ये जब जाना है तो ये वीडियो वीडियो टाना है तो ये ये वीडियो पर-देख September 11th झाल, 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 झाल